LED बल्ब बिजनेस में फायदा है या फिर नहीं है जैसे इस सर ने कुछ सन पूचा कि LED बल्ब में फायदा है या नहीं है मैंने श्टार्ट अप किया था आज अच्छी खासी net worth हमारी कंपनी की और हमारी कंपनी पड़े अच्छे नई सी नई स्टारट आप कराती है अगर प्रॉफिट ना होता तो जो पड़े के जो बो तुन तीन तीन लोग श्टारट कर रहे हैं मतलब मंतली कि अगर अगर एबरेस की बात करी जा है तो 200 से ऊप जाता है को तो सर मैं एक चीज और प्रसेशिन में पूछना चाहूं गाशनी तो सब्सक्राइब काफिए आपका 10 स 25% क्वाइब एक इंठीर स्टी थे तौर पर स्टार्ट अप करते, जिनके बिजनिस चल पाते, जिनको फ्लाल financial problem खुद को आती है और जो problems आती है उनको face कर पाते हैं काफी लोग होते हैं अगर problem थोड़ी आती वो business ही छोड़के दूसरा business start-ups कर लेते हैं तो पर उनकर बीजनेस बंद हो जाता हैं बिल्कुल सही बात है यहसे बॉइसे जोन्हों अपना जो इर्श टाप पर किया लेकिन मैने मैने तक देखा बजनेस में उनको ग्रोथ नहीं हो रही है बचत नहीं हो रही Olare है जार तक मुझे लगता है कि कि किसी को लंबे समय के लिए मार्केट बनानी है कि अभी प्रॉफट मिला बात का पता नहीं और बहुत से लोग इस तरीके से से चेल करते कि ie आज का मारजन कम रख लेते हैं और आंगे मारजन अच्या कशा कमा लेटे हैं कुछ लोग क्या चाहते है कि महीने का शुरुबाती लेवल में महीने का पचास साथ अजार रुपए कमाने लगें लाख दो लाख कमाने लगें और उस चक्कर में मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो है वो डी मॉटिवेट हो जाते हो और आगे चल के अपना बिजनेस वो हो जाता है वो मैंचीज क्या रहता है कि प्रॉफेट जादा कमाने के लिए वो मट्रियल थर्ड कॉल्टी का उप्यो करने लगते हैं कि अब जैसे कोई प्रोडेक्ट होता है कि डियो बी का वर नौन गैरेंटी वाला प्रोडेक्ट होगा वो उसको वो एलमूनियम बॉड बॉड़ी गैरेंटी वाली बॉड़ी में बलगाकर मार्केट में सेल करेंगी कि पर पीस पर 30-40 रुपे का मार्जन मिल जाए तो वहां पर उनका बिजनेस खराब हो जाता है क्योंकि मार्केट में गैरेंटी में देते हैं कि प्रॉफिट जादा है और वो यह नहीं देखत